भारत नेपाल सीमा पर SSB ने नेपाल APF को मिठाई भेट कर मनाया आजादी का जस्न आपको बता दे सोतंता दिवस के 77 वर्स गाट पर हर घर तिरंगा फ़राया जा रहा है वहीं जस्न आजादी के परग पर लोगों में उत्सा का माहौल है वहीं भारत नेपाल चेक पोष्ट भीम नगर में बीते 20 वर्सों में पहली बार धोजा रोहन किया गिया है इंडो नेपाल सीमा इस्तित भीम नगर में SSB 45 वी बटालियन के कारवाहर कमांडेंट जग्दीश कुमार सर्मा दूतिय कमान अधिकारी के दौरा स्वतंता दिवस पर धोजा रोहन किया गिया जिसके बाद आजादी का जस्न मना रहे है SSB के जवानों ने नेपाल एपीएफ के जवानों को मिठाई भेट कर इस आजादी की खुसिया साजा की जवानों है कि आज हम अपनी आजादी का सततरवा दिवस मना रहे हैं और इसी सिल्जले में जो अंतराष्टी सीमा पर जहां अब तक तिरंगा नहीं लगा पाया जा रहा था वहां हमारे अधिकारी के दौरा मैनत करके कोशिश करके इसको रातोरा तयार कराया गया है है वह होचा और लैराता रही सम्मान के साथ मैं मैं आज के इस अवसर पर आप सभी को आपके परिवारों को तेज की अखंटा और सुरक्षा के लिए जो आप जिम्मदारी निभा रहे हैं सिमा के इलाके में रहते हुए और जो ससब सीमा पन है इसका कित्य है सेवा सुरक्षा और बंदुत सेवा और सुरक्षा ससीमा पन बॉर्डर पर कर रहा है और बंदुत वाली जो कारवा ही है वह आप लोगों के साथ में कंदे से कंदा मिलाकर हमारे जवान दिन रात इसकाम में लगे हुए हैं और मैं आपको यकीन ही नहीं विस्वाद दिलाता हूँ कि इस कारिये में आप लोगों के सहयोग से हम इस कारिये को बखो भी निभाते रहेंगे और देश्की अखंड का और हेकता को बनाये रखेंगे और चरंगे का सम्मान बनाये रखेंगे बाराओ मतकी, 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 बाराओ झाल झाल पर आज पीडर नेपाल बोर्डर पर जब्रतरण किया गया है इसके साथ साथ नेपाल के पताधिकारियों को गीप्ष भी दिया गया है क्या कहें सरी पूरी यह हमारे मेत्री संब्ध है और जैसा कि आप सभी को जानकारी है कि आज हमारे शकुता दिवस अपने जमानों के प्रिकरिया के तहट जो हमारे मित्रता देश है उसके जो वहां पर फोर्स हैं जो उनकी स्वर्चा में दाईत लगे हुए हैं दोने ही देशों में मित्रता का भाव है तो इसी सीचले में हमने अपनी स्वर्पिलता दिवस के मगेपों को मिस्ठान पाटे हर घर तीरंगा का जो है कार्जकरम जो चलाया गया था वह हर जगा आज देखने को मिल रहा है इसमें काफी राहसर आपका क्या करेंगे हैं हमारे बल मुख्याला कि जो निर्देश हमें प्राप्त हुए हैं तेरह तारिक से लेकि सोना तारिक तक हर घर तरंगा और आजादी कामरतकाल मुहस् जनता है उसमें जागरुकतक फैलानी है देशबक्ति की भावना फैलानी है पिसी सेलसले में जो अन्य प्रुगाम है इसे वर्चा रोपन करना है और गाओं के बच्चों को पढ़ाई के लिए मोटिवेट करना है उसमें कारेकारम को हिस्सा है और उसी के दात हम भी जितनी से भी सीमा चोकी है हमारी उन सभी में प्रुगाम चलाए जा रहे हैं घृचा एक टैना है